Hello and welcome to yet another video of NBB news. मेरा नाम तौहीदुर रहमान है, मैं हूं टीम next big brand से और आज के इस nbb news में हम बात करेंगे कि Ola जो है अब वो टू व्हीलर्स यहाँ पे manufacture करेगा और जिसके लिए जो है वो लोग बहुत जल्द Tamil Nadu में एक जो है plant भी यहाँ पे सेटअप करने वाले हैं और कुछ बोला जा रहा है कि कुछ 2400 करोड़ रुपए जो है यहाँ पे वो लोग इन्वेस्ट भी करेंगे। तो क्या है पूरी न्यूज़, वही आज के इस nbb news segment में बताने वाला हूँ। लेकिन वीडियो का सिलसिला शुरू करने से पहले अगर आप एक न्यू व्यूअर है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के ऑल कर दीजिए ताकि हम जब भी ऐसे नई वीडियोस डालें उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। तो सबसे पहले यहाँ पे हम बात करेंगे तो Ola ने जो है यहाँ पे सबसे पहले उन्होंने डच स्टार्टअप etergo को उन्होंने एक्वायर किया, जो कि मैं आपको बता दूं कि एक इलेक्ट्रिक व्हीकल जो है स्टार्टअप था। उनको एक्वायर करने के 6 महीने बाद ही Ola Electric ने यहाँ पे अनाउंस कर दिया है कि वो लोग जो है 2400 करोड़ यानी कि 320 मिलियन डॉलर जो है वो इन्वेस्टमेंट करेंगे। एक प्लान कर रहे हैं वो इन्वेस्टमेंट करने का, जहाँ पे वो लोग जो है एक plant सेटअप करने वाले हैं बहुत जल्दी, जहाँ पे ये बताया जा रहा है कि वो जो है biggest electric scooter manufacturing plant होने वाला है India में और ये जो है आपके Tamil Nadu में सेटअप किया जाएगा। वहीं पे मैं आपको बता दूं कि ये जो एमओयू साइन हुआ है Tamil Nadu government के साथ, उसमें ये बताया गया है कि ये जो plant सेटअप किया जाएगा उसका जो इनिशियल एनुअल कैपेसिटी होगी वो बताया जा रहा है कि 2 मिलियन यूनिट्स की होगी। वहीं पे भाविश अग्रवाल जो कि चेयरमैन और ग्रुप सीईओ है Ola के, उन्होंने एक स्टेटमेंट में ये कहा कि ये जो manufacturing facility होने वाली है ये one of the most advanced manufacturing facilities होने वाली है पूरे दुनिया में, और ये जो फैक्ट्री है वो ये शोकेस करेगा कि India में जो स्किल है और जो टैलेंट है उसको जो है कैसे उसको यूज़ करके यहाँ पे जो है वर्ल्ड क्लास जो प्रोडक्ट्स हैं वो प्रोड्यूस किया जाता है और ये जो आपके प्रोडक्ट्स होंगे वो पूरे दुनिया को जो है आगे चल के केटर करने वाले हैं, मतलब पूरी दुनिया में जो है ये शिप होंगे। इसके साथ यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि इस फैक्ट्री में जो है आपके two-wheeler प्रोडक्ट्स जो है वो प्रोड्यूस किए जाएंगे और यहाँ पे जो है शुरुआत जो है वो electric scooter से होगी। इसके साथ कंपनी ने ये भी बोला है कि इसके वजह से जो है 10,000 जॉब्स जो है यहाँ पे क्रिएट होने वाली है। वहीं पे मैं आपको बता दूं कि Ola जो है यहाँ पे उनका जो लास्ट रिपोर्टेड वैल्यूएशन बताई गई है मई 2019 में, वो तकरीबन 6 बिलियन डॉलर्स की बताई गई है। वहीं पे अब जो है ये plant जब वो लोग यहाँ पे सेटअप कर लेंगे तो इस सेटअप होने के बाद जो है वो लोग यहाँ पे कई सारे जो भी आपके लेगेसी बिजनेस हाउसेज हैं उनके साथ यहाँ पे वो लोग compete करने वाले हैं, जैसे कि आपका, अ, हीरो मोटो हो गया या फिर टीवीएस मोटर हो गया, बजाज ऑटो हो गया। इसके साथ ही मैं आपको ये भी बता दूं कि ये जो आपके लेगेसी बिजनेस हाउसेज हैं उनके पास जो है दशकों का एक्सपीरियंस है, जहाँ पे इनके साथ तो Ola Electric compete करेगी ही, इसके साथ ही यहाँ पे जो दूसरे स्टार्टअप्स हैं इस फील्ड में, जैसे कि आपका एथर एनर्जी हो गया, ओकिनावा स्कूटर्स हो गया, उनके साथ भी Ola का जो है यहाँ पे कंपटीशन रहने वाला है। Ola जो है वो अब सिर्फ एक कैब एग्रीगेटर नहीं रह गई है, जहाँ पे उन्होंने जो है वक्त के साथ काफ़ी चेंजेस के साथ जो है यहाँ पे वो लोग अब जो अपना शिफ्ट है वो लोग यहाँ पे इलेक्ट्रिक व्हीकल मैन्युफैक्चरिंग में लगा रहे हैं। पे मैं आपको बता दूं कि ये जो Ola Electric है वो Ola की एक सब्सिडरी है और इसकी जो है शुरुआत 2017 में की गई थी, जहाँ पे आज के टाइम में जो है Ola Electric जो है अपने आप में ही एक यूनिकॉर्न बना हुआ है, जहाँ पे इनके पीछे जो सपोर्ट है वो भी यहाँ पे काफ़ी बड़े नामों का जो है सपोर्ट है, जहाँ पे आपका Tiger Global, Matrix Partners, SoftBank, ये सारे जो लोग हैं इस Ola Electric स्टार्टअप को सपोर्ट कर रहे हैं। वहीं पे गौर करने वाली बात यह भी है कि इस पैंडेमिक में जो है जितने भी बिजनेसेस हैं उनको यहाँ पे धक्का लगा है, दिक्कतें हुई हैं सभी के साथ, लेकिन इन सब के बावजूद जो है यहाँ पे Ola Electric जो है वो अपनी तैयारियां करने में लगा हुआ है। अगस्त 2020 में ही मिस्टर अग्रवाल ने यहाँ पे एक ईमेल में अपने एम्प्लॉयज़ को ये एड्रेस किया था कि वो लोग जो है मतलब कंपनी जो है यहाँ पे ये प्लान कर रही है कि बहुत जल्द वो लोग 2000 लोगों को यहाँ पे हायर करने वाले हैं, जहाँ पे हज़ार जो है इंजीनियर्स वो यहाँ पे ग्लोबली उनको जो नेक्स्ट क्वार्टर्स हैं उनमें हायर किया जाएगा। वहीं पे जो बाकी के हज़ार लोग हैं उनको यहाँ पे जो दूसरे फंक्शंस होते हैं उसके लिए हायर किया जाएगा। वहीं पे मिस्टर अग्रवाल ने यहाँ पे ये भी बताया अपने एम्प्लॉयज़ को कि फ्यूचर जो है उन लोगों को बिलोंग करता है जो लोग यहाँ पे इलेक्ट्रिक की ओर ज़्यादा ध्यान देंगे और जो कनेक्टेड मोबिलिटी है उसके ऊपर ज़्यादा ध्यान देंगे। वहीं पे बताया ये भी गया है कि Ola की टीम जो है वो दिन रात यहाँ पे मेहनत कर रही है, बहुत ज़्यादा हार्डवर्क कर रही है और वो लोग जो है इलेक्ट्रिक व्हीकल को बहुत जल्द मार्केट में उतारने वाले हैं। इसके अलावा जो है आपको यहाँ पे ये भी जानने की ज़रूरत है कि यूरोपियन मार्केट को टारगेट करते हुए Ola ने जो है यहाँ पे जूलियन जेफार्ड को जो है वो ऑन बोर्ड कर लिया है, जहाँ पे वो जो है गो टू मार्केट स्ट्रैटेजी के डायरेक्टर होने वाले हैं। मैं आपको ये बता दूं कि जो भी आपका इलेक्ट्रिक बिजनेस रहेगा यूरोप में उसको जो है यहाँ पे ये संभालने वाले हैं। वहीं पे जेफार्ड जो है वो इससे पहले भी कई जगहों पे काम कर चुके हैं, जैसे कि वो जो है यहाँ पे ग्लोबल कमेटी डायरेक्टर और एक मेंबर भी रह चुके हैं बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट के, जो कि पोजो मोटरसाइकिल्स थी उसमें। इसके अलावा उन्होंने जो है बेंटली मोटर्स, एल्पाइन और BMW के साथ भी काम कर चुके हैं। इन सब के अलावा जो है Ola ने यहाँ पे यूएस में एक एडवांस टेक्नोलॉजी सेंटर भी सेटअप किया है, जो कि 2019 में इसको सेटअप किया गया था। यहाँ पे जितने भी इंजीनियर्स हैं वो सारे लोग जो हैं यहाँ पे जो भी आपकी नेक्स्ट जनरेशन के टेक्नोलॉजीज़ हैं मोबिलिटी के फील्ड में, वहाँ पे जो है वो लोग काम करने में लगे हुए हैं और बहुत जल्द जो है हमको उसका कुछ नतीजा जो है हमको देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। बाकी दोस्तों आप लोग ज़रा हमें कमेंट्स में बताइए कि आपको क्या लगता है कि Ola जब इलेक्ट्रिक फील्ड में उतरेगा और वो जो स्कूटर्स वगैरह वो लॉन्च करेगा, स्कूटी वगैरह लॉन्च करेगा, तो क्या आप उसको जो है ट्राई करना पसंद करेंगे और आपको लगता है कि Ola जो है, जो भी उनके कॉम्पिटिटर्स हैं उनके साथ उनको जो है यहाँ पे टक्कर दे पाएगा? जो भी आपके थॉट्स है कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। मैं आपको मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक आप देखते रहिए next big brand को। Thanks for watching.